हेलो गाइस, मैं RachnasatoriyaMillet Upma अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूं। और आज हम बनाएंगे millet upma, जो बहुत ही टेस्टी होता है, लाजवाब बनता है और हेल्दी भी होता है। तो जो भी अपना वजन कम करना चाहते हैं वो डेली रूटीन में खाएं। दूसरा, अगर किसी को शुगर बहुत ज़्यादा है तो उसको मेंटेन करता है। तो चलिए चलते हैं, इसको देखते हैं कि किस तरीके से हम इसको बनाएंगे। सबसे पहले हमें एक छोटी ग्लासी उपमा, मिलेट का उपमा लेना है और उसको अच्छे से धो करके साफ कर लेना है और इसे सात आठ घंटे हमें भिगो कर रखना है। ये मैंने भिगो कर ले लिया है। उसके बाद हम एक कुकर लेंगे और उसके अंदर घी डालेंगे। घी गरम होते ही हम इसके अंदर दो छोटी चम्मच chana dal डालेंगे। अब इसमें दो छोटी चम्मच urad dal डालेंगे। urad dal डालने के बाद हम इसमें आठ दस करी पत्ते डालेंगे। करी पत्ते अच्छे से चटक जाएं, उसके बाद हम इसके अंदर एक छोटी चम्मच राई डालेंगे। राई के बाद हम इसमें एक कटी हुई प्याज डालेंगे और इसको अच्छे से एक चम्मच की सहायता से मिक्स कर देंगे इस तरीके से। अब हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर तक चला के रखेंगे गैस को। प्याज को अच्छे तरीके से भून लेंगे। अब हम दो हरी मिर्च लेंगे, उनको इस तरीके से काट लेंगे और ये हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये हमारी प्याज अच्छे से भुन गई है। अब हम इसमें एक टमाटर डालेंगे और टमाटर डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये टमाटर थोड़े से भुन गए हैं। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इसको मिक्स कर देते हैं अच्छे से।
टमाटर को पकाने के लिए हम दो मिनट के लिए कुकर के ऊपर ढक्कन रख देंगे और दो मिनट बाद हम कुकर का ढक्कन हटाकर देखेंगे, हमारे टमाटर अच्छे से पक गए हैं। ये देखिए, आप इसमें चाहे तो अपनी मनपसंद हरी सब्जियाँ डाल सकते हैं, गाजर डाल सकते हैं, मटर डाल सकते हैं, गोभी डाल सकते हैं, कोई भी सीजनल वेजिटेबल आप ले सकते हैं, वो आप उपमा में डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे नॉर्मली रूटीन में बनाने वाला एक उपमा बना रही हूँ। अब हम इसके अंदर ये जो हमने उपमा भिगो के रखा था सात आठ घंटे तक, उसको हम कुकर के अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम डेढ़ कप पानी लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे। उपमा में पानी डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए, इस तरीके का टेक्सचर आएगा। अभी हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और तीन चार सीटी आने तक हम इसको पकाएंगे। ये देखिए, सीटी आ गई है। कुकर को उतार लेते हैं और इसको खोल के देखते हैं। ये देखिए कितना टेस्टी और लाजवाब बना है। अगर गाइज आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो like, comment, share and subscribe कीजिए। Thank you. मिलते हैं नई रेसिपी के साथ में, नई वीडियो के साथ में। Bye bye.